नमस्कार दोस्तों आज हम जानेंगे मेरु दंड के बारे में कैशेरु का मेरी दंड के बारे में या स्पाइनल कोड के बारे में की स्पाइनल कोड कैसी होती है कौन-कौन से इसके वर्टीब्रा होते है और कौन-कौन सी से लेटेड डिजीज होती है और कौन सी योगिक टेक है या exercise है जिनसे spinal cord fit रहती है स्वस्त रहती है तो आज इसी पर हमारा पूरा ये वीडियो रहेगा तो देखिए आप skeleton भी देख पा रहे है skeleton जो system है इसमें भी आज हम पूरा आपको दिखाएंगे practically और साथ में जो board पे picture diagram बना हुआ है इसको भी हम दिखाएंगे तो देखें जो हमारी backbone है ये backbone है हमारी जिसे रेड़ी की हड़ी भी कहते हैं जिसे spinal cord भी कहते हैं जिसे मेरू दंड भी कहते हैं मेरू रज्जू भी कहते हैं ये backbone है हमारी जिसे कहते हैं ये बच्चा मेरा backbone है ये मेरी backbone है तो ऐसे ही हमारे शरीर की ये backbone है जिसकी वज़े से हम खड़े होते हैं और दो पेरों पे चल पाते हैं, बैठ पाते हैं, ध्यान कर पाते हैं, एक्सेसाइज कर पाते हैं, अगर इसका एक भी वट्टी ब्रा डिस्टरब होता है, तो हमारी बहुत सी क्रियाओं में हमें प्रेशानी होने लग जाती हैं, तो देखे, backbone का अमारे जियुन में बहुत ही महतपुरन रोल है, और backbone का चीक रहना, स्वस्त रहना, फिट रहना बहुत ही जरूरी है, और आज इसी की आज संप्रण हम चर्चा करेंगे, इसी के बारे में हम इस वीडियो में जानेगें, तो देखे, backbone ही है जो हमें अन्य प जानोरों की तरह से, क्योंकि हम बच्चे थे, तब हम च्यार से चलते थे, है ना, दो हाथ, दो पैर, जैसे backbone क्योंकि कमजोर होती है backbone उसमें, जैसे जैसे बच्चा बैठ भी नहीं पाता है, तो backbone कमजोर है, इतना weight सहन नहीं कर सकती है, तो जैसे backbone मजबूत होती जाती है, बच्चा बैठना भी शुरू कर देता है, और फिर धीरे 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 फिर बच्चा, जैसे उसकी bone strong होती है, जैसे उसकी spinal cord strong होती है, बच्चा खड़ा होना भी शुरू कर देता है, उसके बच्चा आगे जुकना, पीछे जुकना, दाएं, बाएं घूमना शुरू कर देत तो इसी पूरी प्रक्रिया को हम जानेंगे अध्यात्मिक साधना में भी बैक्बोन का बड़ा महतव है नर्वस सिस्टम में भी इसका बड़ा महतव है क्योंकि इसमें कुछ कुछ रिफ्लेक्ट एक्षन भी होते है ना सी ऐसा फ्लूड भी इसमें होता है सेरीब्रो स्पाइनल फ्लूड भी इसके अंदर होता है और कुछ यह रिफ्लेक्ट एक्षन भी करती है तुरंत प्रतिक्रिया है ना एक दम से कुछ आ जाए तो हाथ हटाने का कारिये यानि मैस इस brain तक भी नहीं आता है sensory nose के दौरा उससे पहले हम अपने पैर को हटा लेते हैं तो वो reflect कौन कर रहा है हमारी backbone कर रही है तो quick response देने का कारे भी backbone करती है और इसलिए backbone को second brain भी कहा जाता है ठीक है nervous system में इसको second brain कहा जाता है क्योंकि कुछ क्रिया कलाप ये खुद ही कर लेती है brain की भूमी का कई बार खुद ही निभा लेती है तो चलिए इसी के बारे महाजविस्तार से हम जानेगे देखे ये हमारी उपर खोपड़ी है हमारा skull है और ये हमारी backbone है हमारी read की हड़ी है मेरूदन है कशरू का दंड है ये आप इसमें भी देख पा रही है ये हमारी खोपड़ी है skull है और ये skull भी जो टिका हुआ है हमारी खोपड़ी भी जो टिकी हुई है इधर उदर हम गुमा रहे हैं दाएं, बाएं, क्लोकवाइज, एंटी क्लोकवाइज जो भी हम योग की exercise कर पाते है वो इस backbone की वज़े से ही कर पाते है तो ये पूरी जो खोपड़ी टिकी हुई है ये backbone के उपर ही टिकी हुई है हमारी ribs भी इसी से जुड़ी हुई है एक video हम जान चुके है हमारा scapla, हमारे hand सब का relation कहीना कहीं backbone से ही है हमारे hips का, हमारे legs का सब का relation कहीना कहीं backbone से है backbone का मतलब होता है कि अपने आपने मजबूत है अपने आपने प्रिपूरण part है ये हमारी back है, हमारी peak है है इसके बिना अमारा जीवन निर्वान नहीं हो सकता देखा हो ना जिसकी कमर में चोट लग जाती हो जीवन भर ऐसे लेटा रहता है wheelchair पे लेटा रहता है को activity नहीं कर पाता है इसलिए इसका strong रहना, fit रहना बहुत ही जरूरी है तो वो strong करने के लिए जो exercise है उनकी भी आज हम चर्चा करेंगे जो आसना जाय है, जो योग आसना उनकी भी हम चर्चा करेंगे तो सबसे पहले देखिए जो backbone होती है उसमें जो छोटी छोटी आप देख पा रही है यह वटी ब्रा है ये साथ क्या है वटी ब्रा होती है टोटल यह 33 होती है वटी ब्रा यह देख पा रही है यानि जैसे चक्की का पार्ट होता है ऐसे यह ट्विश्च करते हैं गोल-गोल घूमते हैं चक्की के पार्ट की तरह से जब इनमे कोई प्रोब्लम आ जाती है तो कोई ना कोई अलग-लग तरह के जो रोग है वो फोज आते हैं तो यह vertebra जो पूरी spanel code है यह 33 vertebra से मिलकर बनी है मेरुधन जो कशेरुकाई है उनसे मिलके बनी है तो यह 33 होती है इनके बारे में हम जान लेते हैं तो देखिए जो first seven होती है इन्हें cervical vertebra कहा जाता है cervical vertebra ठीक है? cervical vertebra जो starting की seven होती है यहां से लेकर one, two, three, four, five, six, seven यहां तक ठीक है? इन्हें cervical vertebra कहा जाता है यह साथ है कहते हैं मुझे cervical की problem है गर्दन में दर्द रहता है तो वो इन साथ में कहिने की problem है इसलिए आपको cervical रहता है तो उसकी भी हम चर्चा करेंगे cervical की भी क्योंकि आप या तो आज कल देखा हूं हम mobile में आगे देखते रहते हैं या ज्यादा driving करने के वज़े से या बाइक आदी चलाने की ज्यादा चलाने के वज़े से या जुकर कारे करने की वज़े से है ना या तक्यादी पीछे ज्यादा साहरा लगाने की वज़े से सर्वाइकल की प्रोब्लम होती है तो जो 7 वर्टीब्रा है इनिमें ही होती है जो उपर की 7 वर्टीब्रा है इनिमें ये प्रोब्लम होती है तो देखे जो सबसे पहली वर्टीब्रा है जिसे Atlas कहते हैं सबसे पहली वर्टीब्रा जो बिल्कुल खोपडी के साथ है खोपडी इसी पर टिकी हुई है फस्ट वर्टीब्रा के उपर देखिया आप ये Red साब को दीख रहा है बिल्कुल इसके साथ तो ये पहले जो वर्टीब्रा है इसके उपर हमारे खोपडी टिकती है और इसी से ही हम जैसे कई बर माँ पूछती है न बेटा दूद पियो गए हाँ माँ यस जो बोलते हैं न यस गर्दन को आगे और पीछे योग की exercise भी है न सबसे पहले हम गर्दन को आगे पीछे ही जुकाते हैं नेक की जो भी exercise है गर्दन की जो भी exercise है उसमें सबसे पहले हम ऐसे ही करते आगे पीछे न तो यस भी हम बोलते हैं हाँ जब शर्द बोलते हैं तब भी हम आगे करते हैं गर्दन को तो वो सारा कारिक किस वज़े से हो पाता है आपके एक्लास کی वज़े से सबसे पहली वटिबरा है c1 जिसको हम कह सकते है सरवायकल की जो फर्स्ट वटिबरा है वो क्या है atlas है जिसकी वज़े से yes कहेपाते हैं इसके बाद जो दूसरी वटिबरा है जिसे c2 कहते है ये देखिने पहले vertebra इसके बाद प्रंत इस C2 है cervical vertebra 2 तो ये क्या है इसको axis कहते हैं पहले वाली को Atlas कहा है दूसरे वाली को axis कहा है axis क्या करती है axis no जैसे बच्चा कहता है बेटा बोजन करोगे नई मामा ये खाओगे नई मामा तो जो बच्चा गर्दन ऐसे ऐसे हिला रहा है या हम भी योग की exercise ऐसे करते हैं तो उसमें no no शब्द यानि नहीं करना तो नहीं का मतलब गर्दन ऐसे ऐसे होती है तो वो किस वज़े से हो पाती है हमारे axis की वज़े से जो C2 है यानि cervical second की जो vertebra है उसकी वज़े से हो पाती है है न ये अगला इसके बाद हम बात करें ये पीट जो होती है हमारी जो वज़न सहन करती है हमारी यहां तक हो गई थी साथ के बाद ये आठवी से हमारी जुड़ी रहती है हमारी जो रिप्स वगएरा है तो एक, दो, तीन, च्यार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा यहां तक यह जो बारा है इन्हें क्या बोला गया है इन्हें थोरसिक वट्टीब्रा कहा गया है थोरसिक है ना, थोरसिक तो थोरसिक जो वट्टीब्रा है यह बारा होती है तो हमारी rips भी लगबग इनी से ही जुड़ी रहती है आगे 12 जोड़ी rips हैं तो इन 12 वट्टी ब्रा से जुड़ी रहती है और जो वजन उठाने का कारी है वो भी इनी के वज़े से हो पाता है पीछ के उपर कुछ लोग बोरी लाते हैं तो सारा जो वजन को बैलेंस करने का मेंटेन करने का उसको रोकने का ताकत देने का जो पारिय करती है वो हमारी ये 12 जो वट्टी ब्रा कर्लूमन है यही करती है ये थोरसिक होती है ठीक है वक्स की वट्टी ब्रा बोलते हैं ने तो ये महतपुरुन है इसके बाद इनके 12 के बाद आपकी कितनी होती है 5 होती है अगली 1,2,3,4,5 ठीक है ये 5 ये क्या है ये लंबर है लंबर ठीक है ये लंबर कहा जाता है और ये कितनी होती है संख्या में 5 होती है कई बार डिस्की प्रोब्लम होती है डॉक्टर कहे देता है ना कि ये लवन में प्रोब्लम है लटू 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 में प्रोब्लम है तो ये लटू, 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 प्रोब्लम होती है तो L क्यों बोला जाता है क्योंकि लंबर है अंगरेजी में उसका पूरा नम लंबर है L1, L2, L3, L4, L5 यानि ये संख्या में पाच वटी ब्रा होती है इसमें 1, 2, 3, 4, 5 ये 5 वटी ब्राएं है आप देख रहें न 1, 2, 3, 4, 5 ये 5 वटी ब्राएं है ठीक ह ये लंबर है इनमें ही कहीना कही प्रोब्लम होती है ऐसे ठीक से ट्रन नहीं करती तो इनमें डिस्क की प्रोब्लम हो जाती है और क्योंकि व्टी ट्रन नहीं करता है दाएबाय एक्सेसाइज नहीं करता है ज्यादा आराम करता है तो उस वज़ए से ये मसल्स जकड़ जात इसकी वज़ेба से दाएबाय टरन नहीं होता है और वो फिर ब्लोकेज होना सुरूर हो जाता है ना और उस वज़े से फिर दर्द होना शुरूर हो जाता है कुछ आप देख रहें ना एक टाइट सा ओर्गन यहां जो बिल्कुल हमारे कुले जो हैं हिप्स जो हैं उनके साथ लगा हुआ जो ओर्गन है जिसकी वज़े से हम अच्छे से बैठ पाते हैं है ना यह यह वन टू त्री फोर फाइफ यह पाच अच्छा सा है यह मतलब मजबूत ह यह काफी जिसकी वज़े से हम बैठे बैठे भी काफी वजन सेहन कर लेते हैं सो किलो डेड़ सो किलो अपना खुद का वजन भी और उपर और रखा वजन भी सेहन कर लेते हैं मतलब यह इसको काफी स्पोर्ट परदान करती है यह फाइफ सेक्रल और फाइफ सेक्रल के पूछास्ती आपक्सीजीजील भी कहते हैं यह देखिए कॉक्स यापक्सीजीजील यह फोर होती है अब यहां पर महत्वपुन बात है समझ ले कि क्या कि जो बच्चा होता है उनमें इनकी संख्या 33 होती है यानी 7 प्लस 12, 19 प्लस 5, 5 29, फ्लस 4 23 होती है लेकिन बच्चा जैसे बैठना शुरू कर देता है और जैसे जैसे उसकी उमर बढ़ना शुरू हो जाती है 3, 4, 5 साल के बाद इनकी संख्या 26 हो जाती है यानि 26 का मतलब कुछ वर्टीब्रा कम हो जाती है 7 वर्टीब्रा कम हो जाती है वो कहां से कम होती है कम नहीं होती है वो ये जो 5 है जो 5 सेक्रल है ये आप देख रहे हैं चोड़ा सा हिस्सा जो हिप्स के बिलकुल 7 है तो ये 5 मिलकर 1 हो जाता है ये 5 मिलकर जो सेक्रल है 5 पाचो जो छोटी-छोटी वटी ब्राई हैं, जैसे बच्चा दीरे-दीरे 6 महने के बाद बैठना शुरू करता है, तो दीरे-दीरे मजबूत होना शुरू हो जाता है, उसको स्कोर्ट देना शुरू कर देता है, और जैसे बच्चा और अच्छे से बैठना शुरू कर देता एक दो साल का हो जाता है तो दीरे दीरे ये सारी इखटी वर्टी बरा जुड़ जाती है ठीक है कशिरों काई जुड़ जाती है और ये पाचों मिलकर एक हो जाती है ठीक है ना पाचों मिलकर एक हो जाती है क्योंकि हमारा शरीर भी पांस तत्तों से मजबूती के साथ एक हो जाती है जिससे बैठने में पुरा स्पोर्ट मिलता है और स्पैनल कोड को भी रिलेक्स मिलता है और आराम से व्यक्ति वजल को भी शेहन कर लेता है इसके बाद देखी आगे ये कॉकेक्स जो है या कॉक्षिजियल जो है वो भी च्यार होते थे छोटा बच्चा था तब च्यार वो पुछास्ती होती थी छोटी सी ये देखे आप देख पारें पुछास्ती बिल्कुल छोटी सी ये च्यार थे छोटे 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 और ये भी दीरे दीरे जैसे उपर वाला वर्टीबरा होती है ना विल्कुल छोट छोटी वर्टी वर्टीबरा होती है ये भी तेल Bock याfle य और कोकगैक्स या कोकशिजियल या पुछास्ती मिलकर एक हो जाती है तो ये च्यारों जो थी जो एक कोकशियल तो टोटल जैसे बच्चे की बड़ी अवस्था होती है वो अपना वजन सेहन करना शुरू कर देता है जैसे जैसे उसका वजन बढ़ता है तो इसके उपर दवा पड़ता है और दीरे दीरे ये एक हो जाती है यानि ये पांचो सेक्रल एक हो जाती है और लास्ट वाली जो टेल बोन है या कोकिजियल है या कोकेक्स है वो भी एक हो जाती है है ना ये टोटल नो होती है बाद में एक-एक होने के बाद ये दो बन जाती है और टोटल इनकी संख्या कितनी हो जाती है 26 यानि बच्चा होता है तब ये कितनी होती है 33 त्री क्या वर्टीब्रा यानि हमारी कैशेरूकाई और जैसे देरे देरे बच्चा बड़ा होता जाता है बैठना शुरू कर देता है तब यह संख्या घटकर 26 हो जाती है क्योंकि वो शरीर को सहरा देती है उसी वज़े से हम वजन उठा पाते हैं बैठ पाते हैं और बनेते बात की साथ सर्वाइकल वर्टीब्रा है बारा थोरसिक वर्टीब्रा है पांच लंबर वर्टीब्रा है फाइफ सेक्रल वर्टीब्रा है फोर कोक्सिक्स वर्टीब्रा है लास्ट में चारो एक हो जाती है पांच वी सेक्रल भी एक हो जाती है इसलिए 26 बन जाती है बच्वन में 33 होती है यह हमने जाना आप देखें इस Spinal Core से लेटेड रीड की हड़ी से लेटेड या मेरुधन से लेटेड या कशेरु का दंड जो है इस से लेटेड जो डिजीज है एक होता है Spondylitis कि पोरी रीड की हड़ी में कोई प्रोब्लम हो जाती है या इसे ही Lumber Spondylitis कहते हैं या दो चक्की के पार्ट होते हैं जिसमें आप अन पीसते हैं अगर वो साथ जुड़े हुए है ठीक डंग से अभी अन को पीस पाएंगे अगर थोड़ा सा भी gap आ गया तो आपका अन पीसेगा नही एजिटीज आ जा जाए सवाओसरी के ओपाई है कि लंबी ड्राइविं हो सकती है तक्य लगा कर शोना हो सकता है गलत तरिके से सोने की मुदरा हो सकते है मोबाईल जड़ा देखना हो सकता है नीचे जुकर काम करना ज़्यादा हो सकता है पीठ पर ज़्यादा वजन रखने के वज़े से हो सकती है कई इसके कारण हो सकते है जैवी कारण भी हो सकते है इसके अतरिक्त कोई आपकी गलप मुद्रा भी गलप पोस्चर भी हो सकता है तो देखे तो इंगे ये सर्वायकल की मैंने बताई आपको problem जो सेवन वटीब्रा में होती है, शर्वात की, जिसने atlas, access, है न है इह सब होती है, दूसरा आपके disc की problem होती है, कहते है मैं अरे disc हिल गई है, तो disc का मतलए goal, है न, पहले CD डलती थी न, उसको disc भी कहते थे, تو CD डलती थी, त ठीक है, लंबर में ये problem होती है, किसकी, disc की या नहीं, वो कहीं नहीं, जब चक्की का part है, थोड़ा बहुत आगे पीछे हो जाता है, तो आपको पता है, ठीक से अनको नहीं पीछेगा, ठीक से अपना कारे नहीं करेगा, तो इसी तरह ये disc थोड़ी बहुत हिल जाती है, आग L5 तक होती है, कई बार है, S में भी problem हो जाती है, लेकिन S में problem कम होती है, लंबर में problem, ज़्यादा होती है, क्योंकि सेक्रल तो एक हो जाती है, मिलकर, ये सेक्रल तो एक हो जाती है, तो इसमें इतनी problem नहीं होती है, लंबर में problem होती है, इनमें ज़्यादा होती है, इस एक spinal code की major problem है यानि या तो read की headdy ऐसे हो जाती है यानि थोड़ी या तो हिदर जुग जाती है ऐसे या फिर थोड़ी उदर जुग जाती है कोई वक्ति ऐसे चलता है कोई वक्ति ऐसे हो जाते है करव के आकार में बन जाती है C आकार की जैसे यह मैंने बनाए आपको C आकार ऐसे C जुग जाती है ऐसे या फिर इदर से जुग जाती है यहां से read के एड़ी थोड़ी सी करव पोजिशन में आ जाती है read के एड़ी थोड़ी ऐसे भूम जाती है तो वो कई बर क्या होता है कि एक कंदे पर जादा वजन उठाने के वज़े से कुछ लोग कंदे पर कटा, बोरी या कुछ ऐसा बारी सामान उठाते है या बाल्टी वगरा एक साइड से कुछ एक साइड से जादा करे करने के वज़े से तो ऐसे spinal code जुगने लग जाती खासकर कच्छी अवस्ता में, छोटी उमर में या इस साइड से करते हैं तो ऐसे जुग जाती है ना देखावनों के वक्ते ऐसे चलते हैं तो यह scholosis की problem है तो इससे anti जो exercise है वो करनी चाहिए योग विशिशग्य के निर्देशन में के वाई पी एच ओ एस आई एस काईसिस यह यह forward cow होता है काईसी होता है कि आगे की तरफ कर आओ तो यह रीड के अड़ी है आप देख पा रहे हैं थोड़ी है ना पीछे पीछे से उब्री हुए अलकी सी और कायुसिस जब होता है, रीड के अड़ी छोड़ी आगया जाती है, यह देखे, पीछे थोड़ी दभी हुए लग रीव है, यहां से, सामने से तो और बीच में से तोड़ी अब्री हुए आ जाती है, यू बन जाती यू तो ऐसे रीड की हड़ी के होने के वज़े से होता हो थोड़ी सी जो सीधी होती हो बीच का इसा थोड़ा यू हो जाता है यू तो बीच का इसा थोड़ा आगे आ जाता है तो वहाँ पर भी काव बन जाता है उसे ही कायोसिस कहते है यानि रीड की हड़ी का आगे की तरफ forward band होना ठीक है? पीछे के बज़ा है forward band होना क्या बन जाता है? कायोसिस बन जाता है और फिर आगे एक लोडोसिस तो लोडोसिस जो disease है या problem है वो क्या है कुबड जो होता है जैसे आगे कुबड मैंने बता है न आपको आगे से हो जाते हो ऐसे से ये पीछे का हिस्सा उबर जाता है ये पीछे का हिस्सा जो है ये ऐसे उबर जाता है रीडिक अड़ी पीछे से ऐसे हो जाती क्योंकि जो गर्दन जुका के ज़्यादा चलते है लड़कियों में ज़्यादा सर मिलापन होता है उसकी वज़े से हो सकती है सर पे ज़्यादा वज़न रखने की वज़े से हो सकती है कई पॉबलम साइन के इसकी वज़े से कई बार ये पॉबलम हो जाती है ये अड़ी थोड़ी ऐसे उर जाती है और पीछे कुबड बन जाता है पीछे कुबड बन जाता है बच्चे, बच्चों को बनता है, खासकर लड़कियों को बन जाता है, जो शर्मिला पंजिन में जादा होता है, अक्सर मैंने कक्षा में देखा है, छोटे बच्चे होता है, चठी-सात वी क्लास की लड़कियां, लड़के उन में जादा बन जाता है, जो जुक कर काम करते है पीछ पे ज़्यादा साहरा लेते हैं, वजन ज़्यादा शर पे रखते हैं, गर्दन आगे जुपा के रखते हैं, उनको ज़्यादा प्रोब्लम होती है, तो यह कुछ डिजीज थी, जो spinal cord की है, यह common disease थी, इसके structure-related disease है, ना, मुला, problems है, structure-related problem है, तो इनका solution क्या है, तो दे अब्यास है, इसमें, ठीक है, कटी चक्रासन, इसके अतरिक मैं बात कू तिर्कोनासन बहुत अच्छा है से, करते हैं ना, तिर्कोनासन, यह बहुत अच्छा अब्यास है, इसके अतरिक तगर आपका कराव जो है, वो आगे की तरफ है, यानि आपको कायोसिस की problem है, तो अधस्तासन कर सकते हैं, आपको लोडोसिस की problem है, यानि पिछे कूबड है, तो आप अर्ध्चकरासन का ब्यास कर सकते हैं, यह कुछ standing posture थे, इसके अतरिक तगर मैं बात करूँ, sitting postures की, तो sitting postures में आप, आपको देखना पड़ेगा कि कौन सी disease है, सामने तो मैं common बता देता हूँ, आप पदमासन लगा कर सीधे बैढ़ सकते हैं, इसके अतरिक तो योग-mुद्णा का अब्यास कर सकते हैं, मतश्यासन बहुत ही अच्छा है, इसमें अगर मैं बात करूँ, कमर के बार लेट कर तो चकरासन मैं ने बताया आपकोstormदा पश्यासन बहुत अच्छा है, जो चकरासन का अभ्यास नहीं कर शकते हैं और इसके अत्रिक्त अगर मैं बात करूँ कमर के बर लेट कर तो मरकटासन बहुत अच्छा है मरकट यानि बंदरपोज सीधे लेट कर पैरों को दायबाई रखा जाता है इसके लगबग तीन पोश्चर तो सीधे होते हैं तीन जो सीधी होते हैं एक और होती है चार या पास सीधी होती है पोजिशन्स होती है पाँच अलगलग तरह से मरकटासन किया जाता है तो उसका अभ्यास भी हम कर सकते हैं बहुत अच्छा है मरकटासन सरशेष्टासन है स्पाइनल कोड के लिए उसकी अलगले चरण हमें करने आने चाहिए हमने वीडियो बना रहा है उसमें आप देख सकते है इसके अतरिक तकर मैं बात करूँ पेट के बार लेट कर तो पेट के बार लेट कर करने में सबसे अच्छा असन भुजंगासन है तरियक भुजंगासन है और इसके अतरिक तकर मैं बात करूँ धनुरासन वो ही बहुत अच्छा असन है शलवाशन बहुत अच्छा अभ्यास माना गया इसके लिए तो ये पेट के बर लेट कर की जाने वाली क्रियाई हैं और इसके अतरिकते कुछ आसन और भी हो सकते हैं आपकी कौन सी डिजीज है उसके अकोडी तो ये विशेशग के निर्देशन में ही करने हैं आपको देखा देखी नहीं करनी है आपको किस तरह की प्रॉबलम है उसको डिफाइन करके उसको देख कर ही जो योग विशेशग है योग एक्सपर्ट है वो आपको बता पाएंगे कि कौन सी पोस्चर आपके ठीक है आप खुद नहीं कर सकते आपकी उमर भी देखी जाएगी इसके तरह आपको कौन से रोग है वो भी देखी जाएंगे फिर आपको विशेशग आपको स्पोर्ट देखकर भी उक्रियाई करवा सकता यानि अगर आपसे उक्रियाई नहीं होती है योगी क्रियाई नहीं होती है तो आपको जिसे उस्टासन का भ्यास कराना है तो उसमें स्पोर्ट दिया जा सकता है सरवाइकल में उस्टासन नहीं बताया जाता लेकिन एक्सपर्ट अपने अनुसार उस्टासन का भ्यास करवा सकता कि कितना इसको गर्दल पे स्पोर्ट देके कितना इसको बैंड करना है है ना उश्टासन भी एक अच्छा भ्यास माना गया है तो ऐसे कुछ पोश्चर से हैं जिनको स्पोर्ट के साथ कराया जाता है लेकिन कुछ जगह पर प्रोबिटिड होते हैं कुछ प्रोबिटिड की प्रोब्लम्स में लेकिन फिर भी उनको स्पोर्ट देकर करवाया जा सकता है तो अच्छा रजल्ट कम समय में मिल सकता है तो ये मैंने आपको कुछ आसनों की बात बताई है कि कौन से आसन आपकी स्पैनल कोर्ट को मजबूत बनाते हैं strong मनाते हैं आपकी जो spinal code है वो healthy रहती है fit रहती है तो उसके लिए कुछ आसन्स मैंने आपको बताए है फिर भी अगर spinal cord related कोई problem है major है या normal problem है वो भी आपकी ठीक हो सकती है और बहुत अच्छे result आसनों के या योगासन के मिलते हैं लेकिन मैं बार-बार आपको बता चुका हूँ कि कोई भी आसन या योगी कोई भी क्रिया आप करते हैं योग विशे सगे के निर्देश अनुसारी करें उनके सानिद्दे में ही करें तभी आपको पूरा फाइदा मिल पाएगा तो आज हमने दोस्तों जाना स्टाइनल कोड के बारे में या कशेरू का दंड के बारे में डेड की हड़ी के बारे में बैकबोन के बारे में मेरू दंड के बारे में तो आज के लिए इतना ही फिर भी आपकी कोई क्वेरी है कोई क्वेश्चन है आपको जानना चाहते हैं तो आप मुझे WhatsApp कर सकते हैं या comment box में comment लिखकर आप मुझे से पूछ सकते हैं आज के लिए इतना ही आप सब का बहुत बहुत धन्लेशा है